हेलो एवरीवन, मैं डॉक्टर Tanuja kumari आप सभी का स्वागत अपने यूट्यूब चैनल में करती हूँ। आज मैं आप लोगों से फिर से हड़प्पा सभ्यता के ECONOMIC CONDITION के संदर्भ में चर्चा करूँगी। पिछले वीडियो में मैंने जो अर्थव्यवस्था से संबंधित सबसे प्रमुख कार्य रहा था कृषि तथा पशुपालन, इसके संदर्भ में आप लोगों से चर्चा की थी। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों से अन्य जितने भी उद्योग रहे थे तथा व्यापारिक स्थिति किस प्रकार की रही थी उसकी चर्चा आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों से करूँगी। If we discuss about the ECONOMIC CONDITION DURING the Harappan civilization, we can say it was in its progressive state. और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों से उद्योग और शिल्प तथा व्यापार के विषय में जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं उससे संबंधित आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों से चर्चा करूँगी। जैसा कि मैं हम मैंने आप लोगों से कहा है कि उस समय जो है व्यापार भी अपने उन्नत स्थिति में रहा था और इसके पीछे हम कह सकते हैं कि कारण ये भी रहा था कि उस समय लोथल में जो है गोदीबाड़ा का साक्ष्य के तौर पे प्राप्त होना तथा साथ ही साथ जो है माप को लेकर के और तौल को लेकर के भी हम कह सकते हैं कि मेजरमेंट जो है वो भी निर्धारित किए गए थे। ये भी एक बहुत बड़ा आधार रहा था व्यापार को आगे बढ़ाने का। अब इस वीडियो में मैं आप लोगों से अन्य जितने भी रहे थे एस्पेक्ट्स ECONOMIC CONDITION को लेकर के उसके विषय में आप लोगों से एक एक करके चर्चा करूँगी। फर्स्ट यहाँ पे यदि हम बात करें मछली के विषय में, तो जैसा कि साक्ष्य प्राप्त होते हैं हड़प्पन सिविलाइजेशन में, इससे अनुमान जरूर लगाया जाता है कि मछली के संदर्भ में उससे व्यापार भी किया जाता था, साथ ही जो खाद्य पदार्थ था उसका भी एक अहम अंग रहा था मछली। और इसी के संदर्भ में जितने इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हमें प्राप्त होते हैं हड़प्पन सिविलाइजेशन की से, उससे आप लोगों के इस वीडियो में आगे आप लोगों से बात करूँगी। हड़प्पा सभ्यता के संदर्भ में उत्खनन से जो साक्ष्य मिले हैं उससे शोधकर्ताओं के द्वारा यह निष्कर्ष निकाला गया है कि हड़प्पा के निवासी मछली पकड़ने का कार्य किया करते थे। हड़प्पा सभ्यता जल निकायों और नदियों के समीप विकसित सभ्यता रही थी, इसलिए मत्स्य पालन की संभावना भी उत्पन्न होती है। मोहनजोदड़ो के उत्खनन में सिंधु नदी में पाई जाने वाली मछलियों के अनेक किस्मों की हड्डियाँ प्राप्त हुई हैं। बालाकोट के उत्खनन से पता चलता है कि समुद्री मछलियों का प्रयोग भोजन के रूप में किया जाता था। समुद्री मछलियों को अंतर्देशीय बसावटों तक परिवहन करके पहुंचाया जाता था। मछली पकड़ने के साक्ष्य के रूप में तांबे के बने कांटे जैसे उपकरण भी उत्खनन में प्राप्त हुए हैं। तो यहाँ पे हम ये देख सकते हैं कि जो है मछली पकड़ना भी उस समय या वो खुद के उपयोग के लिए रहा हो या व्यापारिक दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण रहा था। और इसके संदर्भ में हम कह सकते हैं कि साक्ष्य जो है वो मोहनजोदड़ो से भी हमें प्राप्त हुआ है। तो यहाँ पे ये याद रखने योग्य भी है एग्जाम्स के लिए कि कहाँ से हमें मछलियों की हड्डियाँ प्राप्त हुई हैं, तो ये मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई हैं। तथा साथ ही साथ जो है हमें बालाकोट से भी इसके संदर्भ में अन्य जानकारियाँ जो हैं वो हमें प्राप्त होती हैं।
नेक्स्ट यहाँ पे यदि हम बात करें ECONOMIC CONDITION DURING THE HARAPPAN CIVILIZATION, तो इसका बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट उद्योग और शिल्प भी रहा था। हड़प्पा सभ्यता के निवासी लोहे को छोड़कर सभी प्रकार के धातुओं से परिचित रहे थे और एक कारण यह भी रहा था कि इनके द्वारा सोने और चांदी से वस्तुओं का निर्माण किया जाता था। सोने के द्वारा अनेक प्रकार के गहनों का निर्माण भी किया जाता था। साक्ष्यों के आधार पर यह कहा जा सकता है कि हड़प्पा सभ्यता में सोने से अधिक चांदी का प्रयोग का प्रचलन रहा होगा, क्योंकि उत्खनन में काफी बड़े पैमाने पर चांदी से निर्मित गहने प्राप्त हुए हैं। उत्खनन में बड़े पैमाने पर तांबे के अस्त्र, शस्त्र और औजार भी प्राप्त हुए हैं। अगर हम शिल्पकार में प्रयुक्त होने वाले साधारण औजारों की बात करें तो उत्खनन में चाकू, छेनी, कुल्हाड़ी, आरी, भाले के नोक और तीरों के शीर्ष भाग भी प्राप्त हुए हैं। और इससे ये पता चलता है कि हड़प्पा के निवासियों के द्वारा बनाए गए हथियार मुख्य रूप से सुरक्षात्मक प्रकृति के थे। आक्रामक अस्त्र का कोई साक्ष्य प्राप्त नहीं हुआ है। तो यहाँ पे यदि बात की जाए कि किन धातुओं का उपयोग सबसे अधिक हड़प्पावासी करते थे, तो यहाँ पे ये कहा जा सकता है कि चांदी का उपयोग सबसे अधिक होता था और इसके पश्चात सोने का उपयोग हम देखते हैं। यहाँ पे ऐसा नहीं है कि अन्य जितने भी धातु रहे थे उससे परिचित हड़प्पावासी नहीं थे। लोहे को छोड़ करके जितने हम देखते हैं कि ब्रॉन्ज या कॉपर, इससे भी संदर्भ उस समय में लोगों को जानकारी रही थी। हालाँकि एग्जाम में अगर यदि क्वेश्चन ये पूछा जाए कि कौन से मेटल का उपयोग सबसे अधिक होता था, तो आम जीवन में हम देखते हैं कि जो कॉपर का उपयोग सबसे अधिक हम देखते हैं, परंतु अन्य जितने भी हम कह सकते हैं शिल्प से रिलेटेड मैटर्स रहे हों तो उसमें चांदी का उपयोग हमें सबसे अधिक दिखाई देता है। कांसे के उपयोग के साक्ष्य भी प्राप्त हुए हैं। मोहनजोदड़ो से कांसे से निर्मित एक नर्तकी की मूर्ति प्राप्त हुई है, जिससे हमें ये पता चलता है कि उस समय की उन्नत जो प्रौद्योगिकी रही थी उस संदर्भ में भी इस मूर्ति से हमें जानकारी प्राप्त होती है। मनके बनाने की कला हड़प्पा सभ्यता में मुख्य शिल्प उद्योग के रूप में उपस्थित था। मूल्यवान पन्नों और रत्नों में मनके से मनके बनाए जाते थे, जैसे गोमेद और कार्नेलियन। लोथल और चन्हूदड़ो से मोती बनाने वाले दुकानों के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। चांदी और सोने के मनके भी उत्खनन में प्राप्त हुए हैं तथा सामानों को सजावटी सामानों में परिवर्तित करने के लिए मीना कार्य के साक्ष्य भी हमें प्राप्त होते हैं। ऐसा प्रतीत होता है कि शिल्प में जुड़े लोग मूर्ति मुख्य रूप से बनाने का कार्य करते थे। मोहनजोदड़ो से मिली दाढ़ी वाले पुरुष की पत्थर से बनी मूर्ति उत्कृष्ट कला का अद्भुत प्रमाण है। हड़प्पा से पुरुष और महिलाओं की बहुत बड़ी संख्या में मिट्टी की मूर्तियाँ प्राप्त हुई हैं। पशु पक्षियों जैसे बंदरों, तोते, भेड़, कुबड़ वाले सांड, कुबड़ रहित बैल की मूर्तियाँ भी प्राप्त हुई हैं।
इसी के साथ हम ये भी देखते हैं कि साक्ष्यों के आधार पर यह कहा जा सकता है कि हड़प्पा के निवासी मिट्टी के बर्तन बनाने के उद्योग में भी संलग्न रहे होंगे। यह बर्तन मुख्य रूप से चाक पर बनाए जाते थे। मिट्टी के बर्तन बनाने के बाद इन्हें लाल रंग से रंगा जाता था तथा उसके बाद उन्हें काले रंग से सजाया जाता था। उत्खनन से इस बात की, के भी साक्ष्य प्राप्त होते हैं कि हड़प्पा सभ्यता के निवासी चित्रकारी भी किया करते थे, क्योंकि मिट्टी के बर्तनों पर पत्ते, आम और पीपल के पेड़, पशु, मछलियाँ, पक्षी इत्यादि के चित्र प्राप्त हुए हैं। अन्य यहाँ पे यदि हम बात करें उद्योग और शिल्प के संदर्भ में और अधिक, तो हम देखते हैं कि हड़प्पा के निवासियों के द्वारा मोहरों का निर्माण भी किया जाता था। साधारणतः इनके द्वारा निर्मित मोहरें चौकोर आकार की होती थी और सेल खड़ी से निर्मित होती थी। गुजरात में उत्खनन में हाल ही में मनका निर्माण करने वाले फैक्ट्री का भी हमें साक्ष्य प्राप्त हुआ है। यही नहीं, हड़प्पा के निवासी ईंटों के निर्माण में भी लगे हुए थे, क्योंकि नगर सभ्यता में नगरों तथा बड़े-बड़े अनागारों के निर्माण में ईंटों का बहुत बड़े स्तर पर प्रयोग किया जाता था, जिससे यह पता चलता है कि हड़प्पा सभ्यता में समाज का एक बहुत बड़ा वर्ग ईंटों के निर्माण के व्यवसाय में लगा हुआ था। हड़प्पा सभ्यता के लोग निवासी मृदभांड और टेराकोटा से निर्मित वस्तुओं के निर्माण के साथ ही साथ चीनी मिट्टी के बर्तनों के निर्माण में भी लगे हुए थे। इनके द्वारा सीपी का भी काम किया जाता था। हड़प्पा सभ्यता के उत्खनन में हमें सूती और ऊनी कपड़ों के साक्ष्य के भी प्राप्त हुए हैं। नाव के निर्माण के भी साक्ष्य हमें प्राप्त होते हैं। हड़प्पा सभ्यता में शिल्प उद्योग एक उन्नत स्थिति में रहा था। इसका प्रमाण हमें इस बात से पता चलता है कि यहाँ विदेशों से बड़े पैमाने पर शिल्प में प्रयोग किए जाने वस्तुओं का आयात किया जाता था। तो यहाँ इससे रिलेटेड जो हम क्वेश्चंस देख सकते हैं जो संभवतः पूछे जाते हैं, अभी तो फिलहाल एक जो है करंट हम देखते हैं कि गुजरात में जो मनका निर्माण करने वाली फैक्ट्री की जानकारी मिली है, ये संभवतः आगे आने वाले जितने भी एग्जाम्स हैं उसमें ये रहेंगे। साथ ही साथ यहाँ पे ये भी पूछा जाता है कि उस समय जो हड़प्पा वासी थे उन्हें ऊनी कपड़ों का या ऊन का जानकारी रहा था कि नहीं, तो यहाँ पे ये हम देखते हैं कि ऊन की जानकारी हड़प्पा वासियों को रही थी। साथ ही साथ यहाँ पे हम ये भी देखते हैं कि जो नाव के निर्माण के साक्ष्य भी प्राप्त होते हैं और कहाँ से प्राप्त हुए हैं, तो ये लोथल और उसके आसपास के क्षेत्र से हमें सबसे अधिक इसकी जानकारी प्राप्त होती है। अब यहाँ पे यदि हम बात करें उद्योग और शिल्प के विषय में अधिक, तो हम ये देखते हैं कि जितने भी इम्पोर्टेंट मेटल्स थे उसको बाहर से, विदेशों से भी मंगवाया जाता था। अब यहाँ पे एक एक करके आप लोगों से कौन सा मेटल कहाँ से, किस देश से आयातित किया जाता था उसके विषय में एक एक करके आप लोगों से यहाँ पे बात करूँगी। जैसे यदि हम बात करें चांदी के विषय में, तो चांदी अफगानिस्तान, फारस और मद्रास से मंगाया जाता था। मद्रास हालाँकि हमारे अपने देश का ही हिस्सा है, परंतु जो विदेशों की यदि हम बात करें तो ये अफगानिस्तान और फारस से इसे आयातित किया जाता था।
यदि हम सोना के संदर्भ में बात करें तो जो सोना मेटल है या गोल्ड जो मेटल है उसे अफगानिस्तान, फारस और भारत में कर्नाटक के जो माइंस हैं वहाँ से इसकी प्राप्ति होती थी। यदि हम गोमेद के विषय में बात करें तो गोमेद जो है वो सौराष्ट्र, गुजरात से आता था। यदि हम तांबा के संदर्भ में बात करें या कॉपर के संदर्भ में तो यह अफगानिस्तान, बलूचिस्तान और अभी का जो राजस्थान का खेतरी माइंस है, जहाँ पर आज तक भी हम कह सकते हैं कि भारत की सबसे अधिक तांबे की आपूर्ति इसी से होती है, ये यहाँ से सबसे अधिक मंगवाया जाता था और उपयोग भी किया जाता था। यदि फिरोजा के विषय में बात करें तो ये फारस से आता था। शिलाजीत के संदर्भ में यदि बात की जाए तो इसे हिमालय से प्राप्त किया जाता था। सेलखड़ी जो है ये विदेशों से भी और भारत में भी इसका जो है हम कह सकते हैं कि इसे पाया जाता था, जैसे बलूचिस्तान से इसे मंगाया जाता था, साथ ही साथ गुजरात और राजस्थान भी इसके संदर्भ में इसके केंद्र रहे थे। यदि स्लेट के विषय में बात किया जाए तो यह कांगड़ा से, स्टेटाइट जो है वह ईरान से तथा टीन के विषय में यदि हम बात करें तो टीन जो है वो अफगानिस्तान, ईरान और मध्य एशिया से मंगवाया जाता था। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जितने भी मैंने यहाँ पे चर्चा किया है आप लोगों से मेटल्स के संदर्भ में या अन्य जितने भी यहाँ पे मैंने जो ऑब्जेक्ट्स का या मेटल्स का जिसके विषय में भी बात किया है आप लोगों से, इसमें क्वेश्चन जो जनरली पूछे जाते हैं कि जो मेटल है वो किस स्थान से मंगवाए जाते थे, कौन से कंट्री से, कौन से विदेशी कंट्री से आते थे, इसके संदर्भ में लगातार क्वेश्चंस हम देखते हैं कि एग्जाम में पूछे जाते हैं और ये यहाँ पे ये बहुत अधिक इंपॉर्टेंट हो जाता है। आगे यदि हम बात करें अन्य की कौन सा आधार रहा था उस समय ECONOMIC CONDITION of the Harappan CIVILIZATION, तो इसमें जो है उद्योग और शिल्प का बहुत बड़ा हम कह सकते हैं कि योगदान रहा था। और अन्य यदि हम बात करें जितने भी इंपॉर्टेंट जो उस समय के पत्थर जो रहे थे, यदि उसके विषय में भी बात किया जाए तो जो ला, लाजवर्द मणि रहा था ये बादख्शां और अफगानिस्तान से मंगवाया जाता था। या जू मणि के विषय में बात की जाए तो यह महाराष्ट्र से। सीसा के विषय में यदि हम बात करें तो यह राजस्थान, भारत से तथा अफगानिस्तान और ईरान, ये दोनों ही विदेशों से यहाँ से सीसा जो है ये आयातित किया जाता था। बिटुमिन जो है ये दजला फरात नदी के तट से आता था और लाल और नीला स्फटिक जो है वो बिहार के क्षेत्र से आता था। यहाँ पे जनरली जो है ये लाजवर्द मणि जो है इससे संदर्भित क्वेश्चन आता है एग्जाम में कि ये कहाँ से आते थे, तो ये बदख्शां और अफगानिस्तान से आता था। नेक्स्ट यहाँ पे यदि हम बात करें हड़प्पा सभ्यता के जो है आर्थिक व्यवस्था के संदर्भ में, तो इसमें व्यापार और वाणिज्य इसका बहुत इंपॉर्टेंट योगदान रहा था हड़प्पा के उन्नत ECONOMIC CONDITION के लिए। और यदि इसके संदर्भ में जितने इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं यदि उनकी हम चर्चा करें तो हम ये देखते हैं कि हड़प्पा सभ्यता में व्यापार एवं वाणिज्य उन्नत अवस्था में विद्यमान रहा था। हड़प्पा सभ्यता से हमें इस बात के साक्ष्य प्राप्त होते हैं कि हड़प्पा का व्यापार सौराष्ट्र, महाराष्ट्र, राजस्थान, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, बिहार और दक्षिण भारत के साथ होता था। तथा अगर हम विदेशों की बात करें तो ये मुख्य रूप से मेसोपोटामिया या सुमेरिया तथा बहरीन से होता था।
जो व्यापार संबंधित रहे थे उस समय हड़प्पा के। हड़प्पा से मुख्य रूप से गेहूँ, तिलहन, मटर, जौ, कपास, मिट्टी के बर्तन, सीप की वस्तुएँ, टेराकोटा की मूर्तियाँ, कालीनियन के मनके, हाथी दांत से निर्मित सामान का निर्यात किया जाता था तथा विदेशों से सोना, तांबा, फिरोजा मंगवाए जाते थे। हड़प्पा सभ्यता के व्यापारिक संपर्क के संदर्भ में साक्ष्य के रूप में हम सुमेर के ग्रंथों का वर्णन कर सकते हैं, जिसमें मेलुहा से व्यापारिक संबंध का वर्णन किया गया है। ये मेलुहा से भी संबंधित जो हम देखते हैं कि क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एग्जाम में कि मेलुहा जो है वो किन से रिलेटेड है, तो यहाँ पे ये व्यापारिक संबंधों से रिलेटेड है, जो कि हड़प्पा से यहाँ पे इसको दर्शाने का ये काम करता है। यहाँ ध्यान देने योग्य बात यह है कि मेलुहा सिंध क्षेत्र का ही प्राचीन नाम है। हड़प्पा सभ्यता में यहाँ के व्यापारी मेसोपोटामिया जाकर व्यवसाय करते थे। इसका साक्ष्य भी हमें मेसोपोटामिया में प्राप्त सिंधु मोहरों से भी होती हैं तथा हड़प्पा में निर्मित श्रृंगार प्रसाधन की सामग्री भी रही थी, जो इम्पोर्टेंट थे, जो सुमेरिया के नकल करके बनाई गई थी। मेसोपोटामिया के कई शहरों जैसे लगाश, सूसा, तेल अमार, उर, किश से सिंधु सभ्यता की मोहरें प्राप्त हुई हैं। इसी तरह मोहनजोदड़ो से भी हम देखते हैं कि हमें मेसोपोटामिया से मोहनजोदड़ो के कई वस्तुएँ तथा पत्थर के बर्तन प्राप्त हुए हैं। साथ ही साथ मेसोपोटामिया की बेलनाकार मोहरे की तरह तीन मोहरें भी प्राप्त हुई हैं। लोथल से गोलाकार बटन मुहर प्राप्त हुए हैं, जो फारस की खाड़ी की मुहर जैसी प्रतीत होती है। लोथल में मेसोपोटामिया मूल की तांबे की गोली तथा चमकीले बर्तन प्राप्त हुए हैं। मेसोपोटामिया के चमकीले बर्तन हड़प्पा से भी प्राप्त हुए हैं। इसी सभी बातों से हमें पता चलता है कि मेसोपोटामिया और हड़प्पा सभ्यता के मध्य व्यापारिक संबंध काफी जो है इम्पोर्टेंट या हम कह सकते हैं कि प्रगाढ़ रहे होंगे। लोथल के गोदीबाड़ा के अतिरिक्त अन्य समुद्री और जल यातायात का प्रमाण हमें कई मोहरों और टेराकोटा की आकृतियों से प्राप्त हुआ है। जहाजों की जो आकृतियाँ रही हैं वो हड़प्पा और मोहनजोदड़ो की कई मोहरों पर उत्केरित पाई गई हैं। और अधिक यदि हम बात करें व्यापार और वाणिज्य के संदर्भ में तो हम देखते हैं कि लोथल से टेराकोटा का एक जहाज भी प्राप्त हुआ है, जिसमें मस्तूल लगाने के लिए छिद्र बने हुए हैं। और चन्हूदड़ों से तांबे और कांसे की बैलगाड़ी प्राप्त हुई है, जिन पर चालक बैठा हुआ है, जिससे पता चलता है कि स्थल मार्ग से भी व्यापार किए जाते थे। तो यहाँ पे जो एग्जाम्स के कंटेक्स्ट में यदि बात की जाए तो यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट हो जाता है कि कहाँ से हमें तांबे और कांसे की बैलगाड़ी प्राप्त हुई है, तो ये चन्हूदड़ों से हमें प्राप्त हुई है।
आगे यदि हम बात करें तो जो माप तौल रहा था वह भी हड़प्पा सभ्यता के ECONOMIC CONDITION का आधार रहा था। जैसा कि हम जानते हैं कि कभी भी किसी भी देश के साथ व्यापार करने के लिए कोई भी एक माप तौल या निश्चित एक मेजरमेंट होना आवश्यक होता है, और क्योंकि हड़प्पा सभ्यता के लोगों को द्वारा इसका इस्तेमाल किया जाता था, इस वजह से भी हम कह सकते हैं कि इसने व्यापार को उस समय बढ़ावा देने का कार्य किया था। हड़प्पा सभ्यता के उत्खनन में विभिन्न प्रकार के आकार के बाट प्राप्त हुए हैं, जिससे यह स्पष्ट हो जाता है कि हड़प्पा निवासी सामानों को वजन करने के लिए इन बाटों का प्रयोग किया करते थे। उत्खनन में प्राप्त बाटों में 1, 2, 4, 8, 16, 32 और 64 का अनुपात हमें दिखाई देता है, जिनमें सबसे अधिक प्रयोग 16 इकाई के बाट का दिखाई देता है। ऐसे भी माना यह जाता है कि हड़प्पा जो सभ्यता के लोग थे वो माप के लिए जो 16 का जो मल्टीपल्स होता है उसका प्रयोग करते थे मेजरमेंट के लिए या माप तौल के लिए। एक पकाई हुई मिट्टी से निर्मित तराजू के अवशेष भी प्राप्त हुए हैं। साक्ष्यों के आधार पर शोधकर्ताओं ने अनुमान लगाया है कि संभवतः नापने के प्रणाली के रूप में दशमलव प्रणाली का प्रयोग हड़प्पा निवासियों के द्वारा किया जाता था। तो यहाँ पे जो टू इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो बनते हैं एग्जाम्स के कंटेक्स्ट में, तो पहला तो ये कि जो है दशमलव प्रणाली की जानकारी हड़प्पा वासियों को थी या नहीं थी। तो यहाँ पे जैसा कि हम देख रहे हैं कि डेसिमल सिस्टम या दशमलव प्रणाली की जानकारी उस समय हड़प्पा वासियों को रही थी और ये आधार रहा था उस समय नापने की प्रणाली को लेकर के। दूसरा जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो 16 मल्टीपल्स का जो है कि इसका उपयोग किया जाता था माप के लिए। माप के चिन्हों वाली कई डंडियाँ साक्ष्य के रूप में प्राप्त हुई हैं, जिनमें एक कांसे से निर्मित है। बाटों की आकृति घनाकार, ढोलाकार, वर्तुलाकार और आयताकार होती थी। लोथल से हाथी दांत का बना हुआ एक पैमाना प्राप्त हुआ है। तो यहाँ पे हम ये देखते हैं कि हाथी दांत का भी उपयोग जो है उस समय हड़प्पावासी किया करते थे। कहाँ से साक्ष्य प्राप्त हुआ है हाथी दांत से बना हुआ एक पैमाने का? तो वह लोथल से प्राप्त हुआ है। इसी के साथ अपने इस चर्चा को यहीं पर विराम देती हूँ। यदि आप लोगों को मेरे दोनों ही videos the ECONOMIC CONDITION DURING THE HARAPPAN CIVILIZATION पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और सब मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, stay connected.